बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। It's me anatomy and physiology lecturer Naima. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है gastric juice that is mention on page number 133 to 134। Gastric juice की जो कॉम्पोजिशन है आज के टॉपिक में हमने पढ़ना है कि Gastric Juice जो कि आपके स्टमक में मौजूद है उन उसकी कॉम्पोजिशन क्या है, वो किन किन सेल से किन किन एंजाइम से मिलकर बनता है। तो स्टार्ट करते हैं विद गैस्ट्रिक ग्लैंड्स या गैस्ट्रिक सेल्स। अच्छा, गैस्ट्रिक ग्लैंड्स या गैस्ट्रिक सेल्स को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा रिव्यू दे दूँगी। स्टमक जो है उसके तीन या चार मेन पार्ट्स हैं, ठीक है। तो जो पहला पार्ट है वो है कार्डिया, दूसरा जो पार्ट है वो है फंडस, और थर्ड पार्ट है that is body, and fourth part is antrum, ठीक है। फर्स्ट पार्ट जो कि बिल्कुल इसोफेगस के नीचे है that is cardia, cardiac जिसको हम कहते हैं। उसके बाद हमारे पास है फंडस जो कि राउंडेड एरिया, बल्जिंग एरिया होता है, that lies to left of cardia and below diaphragm, diaphragm के नीचे और लेफ्ट साइड कार्डिया के लेफ्ट साइड पे। और जो उसके बाद जो मेन पार्ट है स्टमक है, दैट जो सबसे बड़ा हिस्सा है वो है उसकी बॉडी, और बॉडी के नीचे जो एंडिंग है वो है उसकी एंट्रम, ठीक है। उसके बाद अब आते हैं कि स्टमक के अंदर हमारे पास कितने टाइप्स के ग्लैंड्स हैं और उन ग्लैंड्स के अंदर कितने टाइप्स के सेल्स हैं, क्योंकि जितने भी स्टमक की सिक्रीशंस हो रही हैं जिनको हम कहते हैं गैस्ट्रिक सिक्रीशंस, ये जो Gastric Juice बन रहा है आपके स्टमक में वो इन्हीं सेल्स की वजह से बन रहा है, ठीक है। तो ग्लैंड्स का सबसे पहले करते हैं, ग्लैंड्स जो है हमारे पास कौन-कौन से हैं। ग्लैंड्स का यहाँ पे जो नाम दिया गया है वो उनकी लोकेशन की बुनियाद पे दिया गया है। पहला ग्लैंड यहाँ पे मेंशन है कार्डिक ग्लैंड्स। कार्डिक ग्लैंड्स का मतलब है कि ये वाले ग्लैंड्स आपके स्टमक के कार्डिक रीजन में मौजूद होंगे। उसके बाद जो सेकंड है that is pyloric. Pyloric का मतलब है कि ये पाइलोरस, स्टमक का जो पाइलोरस है उसके अंदर ये ग्लैंड्स मौजूद होंगे। थर्ड है हमारे पास that is fundic या बॉडी ग्लैंड्स। ये फंडस और बॉडी के अंदर जो है ये ग्लैंड्स लोकेटेड होंगे, डिस्ट्रीब्यूट होंगे और जो डिफरेंट टाइप्स के सेल्स इनके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गए तीन three major glands of your stomach. अब इन ग्लैंड्स के अंदर कौन से ऐसे सेल्स हैं जो सिक्रीशन प्रोवाइड करते हैं गैस्ट्रिक जूसेस के लिए? तो जो पहला सेल है that is mucus neck cells. इसका जो नाम रखा गया है म्यूकस नेक सेल, वो इस तरह से रखा गया है। बेसिकली ये एक एपिथेलियल सेल्स होते हैं जो कि म्यूकस सिक्रीटिंग अपेयरेंस की तरह होते हैं, ठीक है। It means के ये जो इन सेल्स में से जो सिक्रीशन बनती है वो म्यूकस की तरह होती है, इसलिए इनका नाम म्यूकस नेक सेल्स रखा गया है। नेक का मतलब है कि इनकी जो लोकेशन है वो है कि ये अपर रीजन जो है, नेक रीजन जो है फंडिक ग्लैंड्स का, ये वहाँ पर पाए जाते हैं। मीन्स के near to the glands openings into the bottom.
तो ये mucus neck cells epithelial cells हैं जो कि पाए जाते हैं कहाँ पर? Neck region of fundic glands, ठीक है। और इनकी जो सिक्रीशन है वो म्यूकस की तरह की है, इसलिए इसका नाम है म्यूकस नेक सेल्स। अब जो सिक्रीशन इस म्यूकस में और इस म्यूकस सेल्स की सिक्रीशन में फ़र्क ये है कि म्यूकस जो है वो बेसिकली आपके पास एक एल्कलाइन फ्लूइड है, ठीक है। जो ये ये जो ये जो म्यूकस सेल्स बना रहे हैं फ्लूइड, उसके अंदर उसका जो पीएच होता है वो एसिडिक होता है और उसके अंदर म्यूसिन प्रोटीन्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो म्यूकस नेक सेल्स लोकेट करते हैं आपके नेक रीजन या upper region of fundic glands, वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। और ये एपिथेलियल सेल्स हैं आपके स्टमक के जो कि म्यूकस लाइक फ्लूइड बनाते हैं। जो जो इन फ्लूइड्स के अंदर ये जो फ्लूइड बन रहा है म्यूकस नेक सेल्स से, इसके अंदर एक प्रोटीन मौजूद होता है जिसका नाम है म्यूसिन प्रोटीन, ठीक है। और इस फ्लूइड की जो पीएच है वो है एसिडिक पीएच, क्लियर। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है पेराइटल सेल्स, जिसको हम ऑक्सिंटिक सेल्स भी कहते हैं। पेराइटल सेल्स जो है ये भी एपिथेलियल सेल्स ही हैं स्टमक के, जो कि एच सी एल और इंट्रिंसिक फैक्टर बनाते हैं, ठीक है। अगेन रिपीटिंग, पेराइटल सेल्स जिनका दूसरा नाम है ऑक्सिंटिक सेल्स, जो कि एपिथेलियल सेल्स हैं स्टमक के, जो बनाते हैं H C L and intrinsic factor, ठीक है। ये जो है इनकी लोकेशन क्या है कि ये gastric glands found in lining of fundus and cardia region of the stomach, मतलब जो ग्लैंड गैस्ट्रिक ग्लैंड्स आपके कार्डियक रीजन और फंडस रीजन स्टमक में मौजूद हैं, ये जो सेल्स हैं वो वहाँ पर बनते हैं, ठीक है। उसके बाद अब जो है पेराइटल सेल्स ने एच सी एल बनाना है और इंट्रिंसिक फैक्टर, कि आगे पढ़ेंगे कि इन दोनों का फंक्शन क्या है। नेक्स्ट है हमारे पास जो सेल है that is chief cell या पेप्टिक सेल्स, ठीक है। चीफ चीफ सेल्स को हम जाइमोजेनिक सेल्स भी कहते हैं और ये चीफ सेल्स जो हैं वो पेप्सिनोजिन और काइमोसिन एंजाइम्स को रिलीज़ करते हैं, ठीक है। पेप्सिनोजिन वो एंजाइम है जो कि प्रोटीन्स की ब्रेकडाउन करवाता है। इनकी लोकेशन क्या है चीफ सेल्स या जाइमोजेनिक सेल्स की? ये आपकी स्टमक के फंडस रीजन में और कॉर्पस रीजन में डिस्ट्रीब्यूट हुए हुए होते हैं। तो ये तो होगी location and function of your chief cells कि ये तीन जो ये तमाम तर जो सेल्स हैं आपके स्टमक के वो किस रीजन में मौजूद हैं और कौन से ग्लैंड्स का हिस्सा हैं।
अब आते हैं अमाउंट के कितने ml of gastric juice daily basis पे प्रोड्यूस होता है, that is 2500 ml, ठीक है। डेली जो है वो 2500 एम एल जो है वो Gastric Juice बनता है आपके स्टमक में, जो डिफरेंट फंक्शन स्टमक के परफॉर्म करता है। इसके बाद आते हैं कॉम्पोजिशन की तरफ। कॉम्पोजिशन में सबसे पहला पार्ट है that is enzyme, कि Gastric Juice किन चीज़ों से मिलकर बनता है। एंजाइम्स हैं, आयंस हैं, वाटर है, intrinsic factor and H C L. Enzymes में हमारे पास तीन तरह के एंजाइम्स हैं गैस, गैस्ट्रिक जूसेस में। कौन-कौन से हैं वो? पेप्सिनोजिन है, लाइपेज है और जिलेटिनेज है। पेप्सिनोजिन जो है वो एंजाइम होता है जो कि एच सी एल की मौजूदगी में कन्वर्ट होता है अपनी एक्टिवेटेड फॉर्म पेप्सिन में, और पेप्सिन वो एंजाइम है जो इन्वॉल्व है in the chemical breakdown of complex proteins, ठीक है। उसके बाद हमारे पास गैस्ट्रिक लाइपेज, वो एंजाइम्स जो कि इन्वॉल्व होते हैं in the chemical breakdown of your lipids या फैट्स। थर्ड है हमारे पास that is gelatinase. Gelatinase वो एंजाइम है जो जेलेटिन प्रोटीन की ब्रेकडाउन करवाता है। अमाइलेज जो है वो एज सच एक्टिवेटेड नहीं रहता आपके स्टमक रीजन में, क्योंकि जो स्टमक का पीएच है वो एसिडिक है। अमाइलेज को जो पीएच चाहिए होता है वो बेसिक है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ हद तक बहुत माइन्यूट सी डाइजेशन होती है आपके, अ, स्टार्च की। बाकी जो स्टमक का रीजन है उसमें मेन जो एंजाइम्स हैं वो पेप्सिनोजिन है, लाइपेज है और जिलेटिनेज है। नेक्स्ट है हमारे पास आयंस। आयंस में पॉजिटिवली चार्ज आयंस और नेगेटिवली चार्ज। पॉजिटिवली में कैटायंस कहलाते हैं, sodium, potassium, magnesium and hydrogen. उसके बाद जो नेगेटिव आयंस हैं उसमें क्लोराइड आयंस हैं। और <clears throat> next है हमारे पास वाटर। वाटर तो हर फ्लूइड, जो जितनी भी आपकी बॉडी फ्लूइड्स हैं उनके अंदर जो मोस्टली जो कॉम्पोजिशन है वो वाटर बेस्ड है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है इंट्रिंसिक फैक्टर। इंट्रिंसिक फैक्टर एक प्रोटीन है आपकी Gastric Juice का जो इन्वॉल्व होता है विटामिन बी ट्वेल्व की एब्जॉर्प्शन के लिए। नेक्स्ट is H C L जो कि एक एसिड है और ये आपके स्टमक के पीएच को एसिडिक बनाता है। इसके साथ साथ पेप्सिन एंजाइम को ये अपनी एक्टिवेटेड फॉर्म में लाता है। नेक्स्ट है हमारे पास के किस तरह से रेगुलेशन होती है गैस्ट्रिक सिक्रीशंस की, कि कितने जो आपका Gastric Juice है डेली बेसिस पे 2500 बन रहा है, ये जो अमाउंट है Gastric Juice की इसको कंट्रोल कौन कर रहा है? दो तरीके हैं इसको कि कितने एमएल जो है वो बॉडी की रिक्वायरमेंट है इस टाइम फ्रेम में। तो ये जो रेगुलेशन है गैस्ट्रिक एसिड्स की वो दो जगहों से कंट्रोल होती है। First one is your nervous regulation and the second one is hormonal regulation. Nervous regulation का मतलब ये है कि आपका नर्वस सिस्टम, मेनली आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इन्वॉल्व होता है in the process of digestion, ठीक है। क्योंकि आप, हम लोगों ने थोड़ा सा अगर याद दिलाऊं तो पढ़ा था कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम वो नर्वस सिस्टम है जो आपकी डाइजेशन के प्रोसेस को इन्हेंस करता है, स्पीड अप करता है, ठीक है। तो यहाँ से नर्वस रेगुलेशन में पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का न्यूरोट्रांसमीटर एसिटाइलकोलिन इन्वॉल्व होता है जो कि गैस्ट्रिक एसिड की सिक्रीशंस को बढ़ाता है, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास हार्मोन। हार्मोन में है गैस्ट्रिन हार्मोन, हम लोगों ने क्लास में इसको डिस्कस किया था कि गैस्ट्रिन किस तरह से जीआई मोटाइलिटी को और गैस्ट्रिक सिक्रीशंस को इंक्रीज़ करता है। उसके बाद हमारे पास paracrine agent that is histamine. Histamine भी एक न्यूरोट्रांसमीटर है और लोकल हार्मोन है जो कि कंट्रोल करता है acidic secretions in your stomach, ठीक है, बढ़ाता है। ये तमाम तर तीनों जो मैंने भी मेंशन की हैं, एसिटाइलकोलिन और हिस्टामिन और गैस्ट्रिन, ये जो है हमारे पास ये न्यूरोट्रांसमीटर्स प्लस गैस्ट्रिन एक हार्मोन है जो कि इन्वॉल्व होते हैं in the stimulation of gastric acid secretions, ठीक है, कि गैस्ट्रिक एसिड की जो सिक्रीशंस हैं उनको ये तमाम तीनों जो है वो इंक्रीज़ करते हैं। इसके बाद इसका एक इनहिबिटरी भी है हमारे पास कि इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर भी है या इनहिबिटरी प्रोटीन भी है जो कि है हार्मोन सोमैटोस्टैटिन, ठीक है। सोमैटोस्टैटिन जब रिलीज़ होता है तो गैस्ट्रिक एसिड की सिक्रीशंस जो है वो स्टमक में कम हो जाती हैं। तो इस तरह से जो बॉडी की नीड होती है, जितनी रिक्वायरमेंट है और जो फेज़ चल रहा होता है डाइजेशन का, उस लिहाज से गैस्ट्रिक एसिड की सिक्रीशंस को, जीआई मोटालिटी को, ये दोनों फैक्टर्स जो हैं वो कंट्रोल करते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है हमारे पास functions of gastric juice. Gastric juice के का फंक्शन क्या है बॉडी के अंदर? The first one is digestion of protein. जाहिर सी बात है कि पेप्सिन मौजूद है, it means के जो आपका प्रोटीन है, कॉम्प्लेक्स प्रोटीन पेप्टाइड बॉन्ड टूटता है और वो कन्वर्ट हो रहा है जो अपनी सिंप्लीफाइड फॉर्म में, वो किसकी वजह से है? Gastric Juice, Juice में मौजूद आपका पेप्सिन। सेकंड है फैट्स, लाइपेज एंजाइम फैट को डाइजेस्ट करवाता है, ये हमने अच्छी तरह से पढ़ लिया है, ठीक है। <clears throat> उसके बाद है हमारे पास एंटीसेप्टिक फंक्शन। एंटीसेप्टिक फंक्शन जो है it means कि बैक्टीरियल ग्रोथ को इनहिबिट करना। जो बैक्टीरिया है इन्वेडिंग, जो आप फूड से मिस्टेकनली इनटेक करते हैं बैक्टीरिया फूड के अंदर, पैथोजेंस हैं, बैक्टीरियाज हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो हार्मफुल हैं आपके बॉडी के लिए, जैसे ही वो फूड के ज़रिए से आपके स्टमक में आते हैं तो वहाँ पर एच सी एल मौजूद है। ये एच सी एल क्या करता है, स्टमक के पी एच को एसिडिक बनाता है और एसिडिक पी एच जो है वो फेवरेबल नहीं है माइक्रोबियल ग्रोथ के लिए। तो इस तरह से जो भी माइक्रोबियल कंटेमिनेशन है, ग्रोथ है, वो इनहिबिट हो जाती है इस एसिड की मौजूदगी में। उसके बाद हमारे पास एक्सक्रीशन, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, कुछ ऐसे वेस्ट मटेरियल्स हैं जो कि एक्सक्रीट होते हैं गैस्ट्रिक जूसेस के ज़रिए से। एंड अदर मिसलिनियस फंक्शंस हैं इसके कि एच सी एल हेल्प करता है न्यूट्रिएंट्स की एब्जॉर्प्शन में। न्यूट्रिएंट्स में एक न्यूट्रिएंट है हमारे पास आयरन, उसके अलावा <clears throat> एच सी एल नहीं होगा तो प्रोटीन ब्रेक डाउन नहीं होगा और प्रोटीन की एब्जॉर्प्शन भी नहीं हो सकेगी। एंड इंट्रिंसिक फैक्टर वो प्रोटीन है जो कि इन्वॉल्व है विटामिन बी ट्वेल्व की एब्जॉर्प्शन में। रेनिन बेसिकली <clears throat> रेनिन जो है वो इन्वॉल्व होता है मिल्क की जो मिल्क के अंदर जो प्रोटीन्स होते हैं उनके ब्रेक डाउन में। तो इस तरह से ये कंप्लीट होता है functions of the in gastric juices and the composition of gastric juice. इसमें जो आप लोगों ने देखना है वो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स देखने हैं on the basis of the location of the gland and the second के कितने टाइप्स ऑफ सेल्स मौजूद होते हैं आपके इन गैस्ट्रिक ग्लैंड्स में और कौन सा सेल कौन सा एंजाइम जो है वो प्रोड्यूस करवाता है। All right.